नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। एक बार फिर से मैं आप लोगों के लेकर के हाजिर हूं daily current affairs का ये वीडियो। दोस्तों आज है 20 जनवरी और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं daily current affairs के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में, जो आपके अपकमिंग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, इन ये जो क्वेश्चंस हैं इनसे आपके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बनेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और भी बनेंगे, तो उनको भी हम साथ में डिस्कस करते हुए चलेंगे। वीडियो देखते समय अगर आपके मन में कोई सवाल आता है, आप कोई चीज़ पूछना चाहते हैं, तो बिना किसी हेजिटेशन के आप पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। लेकिन जैसा कि हम डेली करते हैं, क्वेश्चन लेने से पहले देखते हैं कोट ऑफ द डे क्या है आज का। An investment in knowledge pays the best interest, यानी कि आप नॉलेज में, ज्ञान में इंटरेस्ट क्या इन्वेस्ट करते हैं, एक तरह से अपना अगर समय इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, अपना पूरा समय नॉलेज को गेन करने में लगाते हैं, तो वो आपको क्या मिलेगा, अच्छा आपको उसका आउटपुट मिलेगा। ठीक है, यानी कि आप अपना लक्ष्य आसानी से प्राप्त कर सकेंगे, जैसे कि सभी का ड्रीम है अपना एक अच्छा कैरियर बना पाना। ठीक है, तो an investment in knowledge pays the best interest. चलिए लेते हैं आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन, और सभी क्वेश्चन आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट। ठीक है, पहला क्वेश्चन, हाल ही में पीएम मोदी को किस मंदिर के ट्रस्ट के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? ध्यान देना है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और समझना है। पीएम मोदी को किस मंदिर के ट्रस्ट के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो यह गुजरात में स्थित मंदिर है आपका श्री सोमनाथ मंदिर। ऑप्शन बी आपका सही होगा। यह ट्रस्ट, ये जो इस मंदिर की ट्रस्ट है, तो इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं, जान लेते हैं। तो ये जो ट्रस्ट है गुजरात के गिर सोमनाथ जिले में प्रभास पाटन शहर में, प्रभास पाटन शहर में विश्व प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर का प्रबंधन करती है, मैनेजमेंट करती है। ठीक है, एक बार फिर से मैं आप लाइन को दोहरा देता हूं जिससे को आप आसानी से लोकेशन पता चल जाए। ठीक है, इस ट्रस्ट के बारे में आपको जानकारी मिल जाए। देखिए, तो यह ट्रस्ट गुजरात के गिर सोमनाथ जिले में प्रभास पाटन, कौन सा शहर है, प्रभास पाटन शहर में विश्व प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर का प्रबंधन करती है, मैनेजमेंट करती है। ठीक है, प्रधानमंत्री मोदी दूसरे ऐसे प्रधानमंत्री होंगे जो इस ट्रस्ट के अध्यक्ष बनेंगे, यानी कि इससे पहले भी ऐसे एक प्रधानमंत्री रहे जो इस ट्रस्ट के अध्यक्ष बने, वो कौन थे? मोरारजी देसाई। ठीक है, यानी कि मोरारजी देसाई के बाद मोदी दूसरे ऐसे प्रधानमंत्री होंगे जो इस ट्रस्ट के अध्यक्ष बनेंगे। ठीक है, अब भाई नाम प्रस्तावित हो गया है, इनको एज अ नॉमिनेट कर दिया गया है, बना दिया गया है प्रधानमंत्री मोदी जी को इस ट्रस्ट का अध्यक्ष। तो फिर अब एक क्वेश्चन उठता है कि इसके पहले इसके पहले इसके अध्यक्ष कौन थे? किसके? सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के, ठीक है। हम्म, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे, अभी हाल ही में इनका देहांत हो गया है, केशु भाई पटेल का, ठीक है। केशु भाई पटेल पहले इसके अध्यक्ष थे, लेकिन उनका देहांत हो गया तो अब प्रधानमंत्री मोदी जी को बना दिया गया है, ठीक है। I hope आपको सभी पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री और गवर्नर कौन है। आगे पिछले वीडियोस में हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में घोषित नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन को किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? ठीक है, ये भारत सरकार के द्वारा घोषणा की गई है क्योंकि इस वर्ष जो इनकी जयंती मनाई जाएगी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनकी जयंती के 125 वर्ष पूरे होने वाले हैं, यानी कि एक सौ पचास, एक सौ पच्चीसवीं जयंती मनाई जाएगी, 125, ठीक है। तो इनका जो दिवस है, जन्म दिवस है, इनकी जो जयंती है उसको पराक्रम, पराक्रम दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। ऑप्शन सी आपका सही होगा। तो इनका जो बर्थडे है वो कब होता है, जन्म दिवस कब होता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का? 23 जनवरी को। तो 23 जनवरी को पराक्रम, पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। 125वीं जयंती होगी, मैंने पहले बता दिया आपको। तो सुभाष चंद्र बोस जी के आगे, नाम के आगे जो नेताजी शब्द जुड़ा है, ये इनको किसने दिया? कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछ देता है एग्जाम में। तो इनको ये दिया जर्मनी के तानाशाह एडोल्फ हिटलर ने। किसने दिया? एडोल्फ हिटलर ने, ठीक है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से भी संबोधित किया था, ठीक है। यानी कि राष्ट्रपिता पहली बार गांधी जी को किसने कहा? तो वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने ही कहा। ये दोनों क्वेश्चन आपके बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो याद रखें, ठीक है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म कहाँ हुआ था? वर्तमान में, वर्तमान के कटक में हुआ था, ठीक है। हाँ, हालांकि जब इनका जन्म हुआ तब ये किसके अधीन था? ये बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन था, लेकिन आप वर्तमान में देखेंगे ये जगह तो कटक में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। चलिए, वीडियो पसंद आ रहा है, जानकारी पसंद आ रही है आपको, तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते वीडियो में लेते हैं तीसरा क्वेश्चन। हाल ही में चर्चित वायु अभ्यास एक्स डेजर्ट नाइट 21 किन देशों के मध्य आयोजित किया जाएगा? तो यह एक वायु अभ्यास है, वायुसेना का अभ्यास है, तो यह भारत और फ्रांस के मध्य आयोजित किया जाएगा। ऑप्शन ए आपका सही होगा। यह जो वायु अभ्यास है यह वायुसेना स्टेशन जोधपुर में 20 जनवरी से शुरू होगा, यानी कि आज के दिन से शुरू होगा। इसमें जो भारत के एयरक्राफ्ट हैं, फाइटर प्लेन है, भाग लेंगे कौन-कौन से, जैसे कि आपका मिराज 2000 है, S S U thirty M K I है, राफेल है, आदि इस तरह के एयरक्राफ्ट भाग लेने वाले हैं, ठीक है। अब बात हो रही है एयरफोर्स की, तो वाजिब सी बात है कुछ क्वेश्चन इससे निकलने वाले हैं, जैसे कि एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है प्रत्येक साल? तो 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। अभी आपका 15 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया गया, हम डिस्कस कर चुके हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ठीक है। 15 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 8 अक्टूबर को आपको एयरफोर्स डे मनाया जाता है। वर्तमान में एयरफोर्स के प्रमुख कौन है? आर के एस भदौरिया। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में और लेते हैं चौथा क्वेश्चन, ठीक है।
थोड़ा सा यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गई, क्वेश्चन और ऑप्शन नीचे हो गए, चलिए लेकिन कोई बात नहीं, आप देख लेंगे, ठीक है ना। हाल ही में चर्चित भारत किस देश को फ्री में कोविशील्ड ट्वेंटी की कोविशील्ड की 20 लाख डोज देगा? एक बार फिर से मैं आपको क्वेश्चन दोहरा देता हूं आपके लिए। हाल ही में चर्चित भारत किस देश को फ्री में कोविशील्ड की 20 लाख डोज देगा, यानी कि जो वैक्सीन है इसकी 20 लाख डोज देगा इस भारत को फ्री में। तो ये देश है हमारा पड़ोसी देश है बांग्लादेश, ऑप्शन डी आपका सही होगा, ठीक है। हाँ, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वैक्सीनेशन का जो काम है वो भारत में शुरू हो चुका है, ठीक है। कब से शुरू किया गया? 16 जनवरी से शुरू किया गया। ये तारीख याद रखें, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि भारत में कोरोना का वैक्सीनेशन, ठीक है, कि टीकाकरण किस तारीख से शुरू हुआ, तो 16 जनवरी 2021 से शुरू हुआ। आपके लिए डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बांग्लादेश से एक क्वेश्चन और निकल के आता है कि इस बार आपकी जो गणतंत्र दिवस की परेड होने वाली है उसमें बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी भाग लेने वाली है, ठीक है। मुख्य अतिथि कोई नहीं होगा, इतना ध्यान रखिए। गणतंत्र दिवस में कोई भी मुख्य अतिथि नहीं आ रहा है किसी भी देश का, लेकिन बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी परेड में हिस्सा लेने आ रही है, ठीक है। आपको जरूर से पता होना चाहिए। बात हो रही है बांग्लादेश की, तो राजधानी क्या है कमेंट करके बताइए। पीएम है शेख हसीना और प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेते हैं वीडियो का पांचवा क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य में वन स्कूल वन आईएएस योजना को लॉन्च किया गया? कौन सी योजना है? वन स्कूल वन आईएएस योजना को लॉन्च किया गया। तो यह लॉन्च किया है केरल के राज्यपाल ने, इस योजना को लॉन्च किया है केरल के राज्यपाल ने, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही होगा। केरल में इसको लॉन्च किया गया है। राज्यपाल कौन है केरल के वर्तमान में? आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के राज्यपाल है। तो राज्यपाल ने राज्य के दस हजार, दस हजार प्रतिभाशील, ध्यान रखना है, सुनना है ध्यान से, दस हजार प्रतिभाशील लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों को मुफ्त में प्रशासनिक सेवा एवं अन्य प्रतिभा, प्रतियोगी परीक्षाओं की कोचिंग देने की योजना की शुरुआत की है, ठीक है ना। यानी कि जो बहुत आर्थिक रूप से कमजोर बच्चे हैं, एक तरह से उनके लिए मदद हो जाएगी, जो क्या है उच्च स्तर के लिए या उच्च स्तर की पढ़ाई के लिए, उच्च स्तर की सरकारी नौकरियों में अपना भविष्य बनाना चाहते हैं, अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये योजना लॉन्च की गई है। तो बात कर लिया आपने किसकी? राज्यपाल की। वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है केरल के? तो मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन। चलिए बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की तरफ। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर से कीजिएगा, ठीक है। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसा कि हमारा फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम पेज है, यहाँ पर जाइए आप फॉलो करिए, कोई भी चीज़ आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, डिस्कस सक-, डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी सब्जेक्ट के बारे में, किसी भी क्वेश्चन के बारे में और किसी भी परीक्षा के बारे में आप कोई भी आपके मन में अगर डाउट है तो आप डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे।
तो छठा क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में चर्चित मोटर बाइक एंबुलेंस रक्षिता, नाम आपको याद रखना है, रक्षिता का विकास किसके द्वारा किया गया? ठीक है, तो जो रक्षिता का विकास है इसको, इसका विकास किया गया डीआरडीओ के द्वारा, defence research and development organisation, option B आपका सही होगा। तो ये जो एंबुलेंस है डीआरडीओ ने विकसित की, लेकिन डीआरडीओ ने विकसित की और उन्होंने ये एंबुलेंस सीआरपीएफ को सौंप दी। ठीक है, अर्धसैनिक बल है CRPF, central reserve police force CRPF, तो उसको डीआरडीओ ने सीआरपीएफ को सौंप दिया। इससे क्या होगा, तो यह बाइक एंबुलेंस भारतीय सुरक्षा बलों और आपात की, आपातकालीन स्वास्थ्य सेवाओं प्रदाताओं के सामने आने वाली समस्याओं में तत्काल मदद करेगी। यानी कि यहाँ पर कहीं पर एंबुलेंस वैन नहीं जा पाती है तो वहाँ पर क्या है, मान लीजिए कोई इमरजेंसी आ गई तो उससे आपका इन बाइक से मदद मिलेगी, ठीक है ना, इमरजेंसी में इनका यूज़ किया जा सकेगा, ठीक है। हाँ, तो बात हो रही है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ की स्थापना 1958, 1958 में की गई, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसके वर्तमान में प्रमुख हैं जी सतीश रेड्डी। चलिए यहाँ पर मैं आपको एक अपडेट और देना चाहूँगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि जैसा आप सभी जानते लोग जानते हैं कि Ntpc के भी एग्जाम आपके चल रहे हैं, फर्स्ट फेज कंप्लीट हो गया, सेकंड फेज चल रहा है, उसमें बहुत से ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार पूछे जा रहे हैं। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो फेवरेट हो गए हैं Ntpc को और वो बार बार पूछ रहा है। तो Ntpc के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का मैंने दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाकर जरूर से देख लीजिए। और कल, कल या फिर आज आपका आने वाला है चंद्रयान से रिलेटेड आपका एक वीडियो, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि चंद्रयान वन और चंद्रयान दो ये भारत के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन थे, चंद्रयान वन एंड चंद्रयान दो। तो इससे संबंधित आपका एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, शायद आपको आल, आज ही मिल जाएगा, अगर आज नहीं मिल पाएगा तो आपको कल जरूर से मिल जाएगा। तो इस वीडियो को आप जरूर से देखिए, देखिएगा। यानी कुल मिलाकर आपके तीन वीडियो हो जाएंगे Rrb Ntpc से रिलेटेड, तो आप उन तीनों को देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। चलिए, आप Ntpc का नहीं भी दे रहे हैं एग्जाम और उनको देख रहे हैं तो वो भी आपके लिए पूरी तरह से, पूरी तरह से यूजफुल होंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि वो Ntpc के लिए ही है केवल, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें आपके लिए पूरे यूजफुल हैं, ठीक है ना। हाँ, तो जरूर से देखिएगा उन वीडियोस को। सातवां क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में चर्चित न्यू अनुभव मंतपा की आधारशिला कहाँ रखी गई? ठीक है, ये क्या है, यह एक भवन स्थल है, ठीक है, जान लेते हैं इसके बारे में। तो इसकी आधारशिला जो रखी गई वो कर्नाटक में रखी गई, ऑप्शन सी आपका सही होगा। इस राज्य के सीएम ने बस कल्याण, क्या लिखा है, बस कल्याण में आधारशिला रखी, ठीक है। वह स्थान जहां बारहवीं शताब्दी के कवि दार्शनिक बस बसवेश्वरा, यहाँ पर मैं लिख देता हूं कौन कवि है वो, उनकी बात हो रही है, बसवेश्वरा, अपने जीवन के अधि-, अधिकांश समय तक यहाँ पर रहे। कब, कौन सी शताब्दी के? बारहवीं शताब्दी के कवि और दार्शनिक थे बसवेश्वरा।
तो ये इनके, इन्होंने अपने जो जीवन का समय है यहीं पर व्यतीत किया, तो उसकी याद में अब यहाँ पर ये भवन का एक प्रकार से यूँ कहें कि मंदिर का या प्रांगण का कर्नाटक सरकार उसका विकास कर रही है, यहाँ पर उसको बनाएगी, ठीक है ना। तो याद रखना है न्यू अनुभव मंतपा का निर्माण कर्नाटक सरकार द्वारा किया जा रहा है। अब बात हो रही भाई कर्नाटक की, तो वाजिब सी बात है कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है पता होना चाहिए, बी एस येदियुरप्पा, और गवर्नर हैं वजुभाई बाला। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में और लेते हैं आठवां क्वेश्चन। हाल ही में चर्चित सेमरू ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? ठीक है, चर्चा में क्यों आया? क्योंकि अभी हाल ही में इसमें विस्फोट हुआ, विस्फोट देखा गया। तो जो सेमरू ज्वालामुखी है आपका, ये है इंडोनेशिया। ठीक है, द्वीपों से बना, छोटे-छोटे द्वीपों से मिलकर के बना देश आपका इंडोनेशिया, ऑप्शन बी आपका सही होगा। ठीक है, हाँ, तो यहाँ पर इसमें आपका सेमरू में तो विस्फोट हुआ ही हुआ, लेकिन कुछ दिन पहले यहाँ पर और दो ज्वालामुखी हैं, मेरापी और सिनाबंग। देख लीजिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, आप इनको लिख चलिए, लिखते रहिए, ठीक है ना। मैं आपको वीडियो के दौरान जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताता हूँ, इंपॉर्टेंट जानकारी बताता हूँ, वो आप जरूर से लिख लिया करें, क्योंकि उससे भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, तो कौन से? मेरापी और सिनाबंग, ये दो ज्वालामुखी हैं जिनमें कुछ दिन पहले आपका विस्फोट हुआ था, और अभी किसमें देखा गया? सेमरू ज्वालामुखी में आपका विस्फोट देखा गया। तो ये जो सेमरू ज्वालामुखी है इसको द ग्रेट माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। यह जावा का सबसे उच्चतम ज्वालामुखी शिखर है तथा सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक है। ठीक है, अब आप बहुत पूछ रहे होंगे कि जावा क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये दो द्वीप हैं इंडोनेशिया के, जावा और सुमात्रा। ठीक है, जावा और सुमात्रा जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, I think आप सभी को इसके बारे में पता होगा, ठीक है ना। हाँ, तो ये जो सेमरू ज्वालामुखी है कहाँ पर है, कौन से द्वीप में है? जावा में है, ठीक है ना। हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं नौवें क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में चर्चित जे जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? क्या कह रहा है? जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा, यानी कि group of seven. G seven का पूरा मतलब क्या है? ग्रुप ऑफ सेवन, ठीक है। तो इसका जो सम्मेलन है वो ब्रिटेन में किया जाएगा, ऑप्शन ए आपका सही होगा। ये इस बार इतना ज्यादा चर्चा में क्यों है? क्योंकि इस बार भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किया गया है, किया है, ठीक है। किसने आमंत्रित किया है? ब्रिटेन के पीएम बोरिस जॉनसन ने इनको आमंत्रित किया कि आप यहाँ पर आइए और इस सम्मेलन में भाग लीजिए, ठीक है। ये कौन सा सम्मेलन होगा याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सैंतालीसवां सम्मेलन होगा, फोर्टी सेवेंथ ये आपका सम्मेलन होगा। इसमें भारत के अलावा ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को भी अतिथि देशों के रूप में शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए आमंत्रित किया गया है, ठीक है। तो याद रखें तीन देश आपके एज आ गेस्ट कंट्रीज आएंगे। कौन कौन से? भारत, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया, ठीक है, इनको भी इनवाइट किया गया है। अब बात हो रही है जी सेवन की, तो बहुत इंपॉर्टेंट आपका ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इससे फैक्ट्स आपके बनते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आप कॉपी पेन लेकर अगर बैठे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं लेते हैं तो कल से लेकर के बैठिएगा और सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिखते जाइएगा, ठीक है। आप वीडियो को फिर से प्ले, प्ले करिए और फिर से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को एक तरफ से लिख लीजिए, ठीक है। तो जी सेवन की बात कर लेते हैं, तो नाम से ही पता चल रहा है क्या है, ग्रुप ऑफ सेवन, यानी कि सात देशों का ये समूह है। कौन कौन से, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, ध्यान से आपको सुनना है। Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom and US, ठीक है, सात हो गए, काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, ये सात देश हो गए। एक बार फिर से, फिर से सुनिए, Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट। तो ये सात देश हैं, इसके समूह हैं, इसमें सात देश आपके ये आते हैं। इसकी स्थापना 1975 में हुई थी। इसका कोई भी हेडक्वार्टर नहीं है, ठीक है ना। हाँ, अगर आप देखने जाएं, आप इसको ढूंढें इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका कहीं भी कोई स्थायी मुख्यालय नहीं है। जहाँ पर जिस देश में आयोजित होता है वहीं पर इसका मुख्यालय हो जाता है, या फिर यूं कहें कि ये सातों देश अपने आप में डिसाइड कर लेते हैं बारी बारी से कि अब इसका मुख्यालय कहाँ पर होगा, यानी कि स्थानांतरित होता रहता है, इसलिए कहीं पर भी परमानेंट इसका हेडक्वार्टर नहीं है। हालांकि ये जो जी सेवन है, पहले इसको जी एट के रूप में भी जाना जाता था। कैसे? पहले जी सेवन था, फिर जी एट हुआ, फिर आपका जी सेवन हो गया। कैसे? चलिए देखिए, तो, तो उन्नीस सौ संतानवे में, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में इसमें रूस आकर के शामिल हो गया, तो आपका जी सेवन से जी एट हो गया। लेकिन कुछ दिनों बाद एक विवाद हुआ, तो उसको लेकर के दो हज़ार चौदह में, 2014 में रूस को इससे निकाल दिया गया, इस समूह से निकाल दिया गया, तो फिर से आपका कितना हो गया, जी सेवन हो गया। तो याद रखें रूस भी इसका हिस्सा था लेकिन अब नहीं है, ठीक है। तो ये सभी जानकारियां थी आपके जी सेवन क्वेश्चन से रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारियां थी। आपको जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर से बनता है, दबा कर लाइक और शेयर कीजिएगा, ठीक है ना, खूब शेयर कीजिए, ठीक है। यही आपका, यही चीज़ हमें मोटिवेट करता है लगातार आपके लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट लाने का, ठीक है ना। हाँ, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, किसका वेट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। आज के वीडियो में नौ ही क्वेश्चन थे, अब ले लेते हैं कल के क्वेश्चन का जवाब। मैंने आपसे कल पूछा था कि हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है, तो इस बार 85 रैंक है, ऑप्शन डी आपका सही होगा। और सबसे नंबर वन पर कोई- किस देश का पासपोर्ट है? जापान का पासपोर्ट है। नंबर दो पर किसका है? सिंगापुर का पासपोर्ट है, ठीक है। तो ये कुछ कंट्रीज हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, खास करके आपको भारत की रैंक जरूर से पता होना चाहिए कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की आखिरकार स्थान क्या रहा, ठीक है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। और जो अगर थर्ड पॉइंट की बात करें तो जर्मनी और दक्षिण कोरिया तीसरे स्थान पर संयुक्त रूप से रही, ठीक है। अब ले लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है ना, बिना इसका जवाब दिए आपको जाना नहीं है। हाल ही में पद्म पुरस्कार से सम्मानित किस संगीतकार का निधन हो गया? चार ऑप्शन है आपके पास, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसे लगी हमें जरूर से बताइए, ठीक है। कभी-कभी बता दिया करिए कि आपको वीडियो कैसे लगी। अगर आपके मन में कोई सजेशन है वीडियो को लेकर के या चैनल को, चैनल के लिए अगर आपके मन में कोई सजेशन है तो आप हमारे साथ उसको शेयर कर सकते हैं। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों कर लीजिए? अरे भैया बिल्कुल से फ्री है बाबू, बिल्कुल से फ्री है। सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आप कोई वीडियो मिस ना कर सकें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।